How to convert PDF to HTML. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है एक पीडीएफ को कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं HTML पर, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको ये जो प्रोसेस है करना नहीं आते तो इस वीडियो पे आ, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखेगा। मैं आपको शो करके बताऊंगा कैसे आप जो है पीडीएफ्स को HTML पे कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ दोस्तों bell icon को क्लिक कीजिए, आपको लेटेस्ट अपडेट जो है हमारी तरफ से मिलते रहेगा। और अगर, अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आपको कोई भी पीडीएफ जो है उसको HTML पे कन्वर्ट करना है तो आपको गूगल के सहारा लेना होगा, ठीक है। हमें कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वगैरह यहाँ पे नहीं चाहिए, बस हमें चाहिए गूगल। तो गूगल पर जाके दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए गूगल ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको टाइप करना है convert, C O N V E R T, convert P D F to H T M L, ठीक है, HTML। तो आप इसको सर्च कर लीजिए। इसको सर्च करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा इस तरह का interface, H T M L to P D F, या फिर आपको जो है नीचे में जाके चेक कर लेना है convert P D F to H T M L online, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड then आप जो है गूगल के थ्रू पी डी एफ्स को HTML पे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जो है इस प्रोसेस को एप्लीकेशन की मदद से भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों एप्लीकेशन यहाँ पर यूज़ करने से भी हो जाएगा, ठीक है, यूज़ नहीं करने से भी हो जाएगा एप्लीकेशन। तो आप दोस्तों सिंपली गूगल का ही मदद लीजिए। गूगल में जाइए, सर्च कीजिए convert PDF to HTML and then दोस्तों आप लिंक पर क्लिक कर लीजिए। तो उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार का ऑप्शन जो है यहाँ पर मिल जाएगा, पीडीएफ ऑनलाइन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको मिल जाएगा, चूज़ फाइल यहाँ पर बता रहा है। तो पीडीएफ टू पीडीएफ का ऑप्शन मिल जाएगा, पीडीएफ वर्ड मिल जाएगा, पीडीएफ जेपीजी मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर पीडीएफ HTML search करना है, ठीक है। अगर आपको नहीं मिलता है तो दोस्तों आप दूसरा वेबसाइट भी चेकआउट कर सकते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आ जाना है और नीचे वाला जो लिंक है उसको चेक करना है, PDF to HTML free online. तो उसमें आप क्लिक कर दीजिए और उसमें जाके भी आप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों आप वेट कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों थोड़ा सा नेट जो है उसके प्रॉब्लम की वजह से, ठीक है, टाइम लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, आप दोस्तों सिंपली जाके सर्च कीजिए how to convert PDF to H H T M L. तो आपको ये लिंक मिलेगा, P D F to H T M L online and free Convertio. तो आपको ये लिंक जो है वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस लिंक को ओपन कर लीजिए। लिंक ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है फाइल अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाएगा। तो दोस्तों आप काफ़ी ज़्यादा पर्सनल जो है यहाँ पर फाइल वगैरह अपलोड मत कीजिए, ठीक है।
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं चूज़ फाइल का ऑप्शन हमें बता रहा है, तो चूज़ फाइल पे क्लिक करना है। एंड देन दोस्तों यहाँ पर फाइल सेलेक्ट करके आपको आ, क्या करना है, आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। चूज़ फाइल पे क्लिक कीजिए और उसके बाद दोस्तों आपको मिल जाएगा यहाँ पर फाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन। थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है, तो कहाँ से आपको फाइल सेलेक्ट करना है वो आप यहाँ पर चेक कर लीजिए। एंड देन दोस्तों आप जो है यहाँ से कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है, कन्वर्ट टू HTML। तो फाइल मैनेजर मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। फाइल मैनेजर, क्योंकि दोस्तों पीडीएफ जो है आपको फाइल मैनेजर पे ही मिलेगा, ठीक है। तो फाइल मैनेजर पे जाइए एंड देन यहाँ पर डाउनलोड पे मेरे पास एक फाइल है जो कि मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार से आपको जो है ऐड करना है। तो यहाँ पर रेडी हो चुका है, ठीक है। पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेट HTML आपको नीचे में मिल जाएगा। तो आप दोस्तों यहाँ पे इस तरीके से जो है इसको HTML पे कर सकते हैं। मोर इन्फो पे जाके आप चेकआउट कर सकते हो और भी अच्छे से। एंड देन दोस्तों यहाँ पर HTML अगर आप चेक करना चाहते हैं तो HTML पर क्लिक करें, JPG, PNG और यहाँ पर आपको काफ़ी सारा ऑप्शन जो है मिल जाएगा, तो उसमें आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप दोस्तों बेसिकली जो है इस वेबसाइट में जाके, ठीक है, इस वेबसाइट में जाके आप पीडीएफ फाइल्स को कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है, HTML पे। तो बस दोस्तों यही तरीका है। अगर दोस्तों आप क्रोम ब्राउज़र में डेस्कटॉप मोड यूज़ करते हैं तो और भी ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि दोस्तों क्रोम ब्राउज़र पे आपको अच्छी तरीके से HTML का कन्वर्टर मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.